दोस्तों आप सोचिए कि आपका जो देश है भारत है वो किस तरह से शांति के साथ अभी अच्छा से रह रहा है, लेकिन आप कुछ कोने में रह रहे होंगे ना तभी आपको लग रहे होंगे कि हमारा देश जो है, देश में शांति व्यवस्था कायम है और लोग शांति से रह रहे हैं। अब आप कल्पना कीजिए कि रात के दस बजे आठ बजे रात हुए हैं, घर के सारे लोग अपने अपने दरवाजे बंद करके आराम से सो चुके हैं, चाहे खाना पीना बनाने में व्यस्त है, अपना खाना पीना खा रहे हैं और हंसी खुशी एक दूसरे से बात कर रहे हैं। अचानक उनके दरवाजे पर कुछ दस्तक सुनाई देती है कि कोई बाहर से खटखटा रहा है, और जैसे ही आवाज़ आती है सबके मन में कुछ ना कुछ अंदर से डाउट है, डर है, और इसीलिए लोग इतना जल्दी अपने अपने घरों में जा कर के छुप जाते हैं। लेकिन जब दरवाज़ा खटखटाने के बावजूद भी उन लोगों के द्वारा नहीं खोला जाता है, तब अंदेशा हो जाता है कि यदि दरवाज़ा अब नहीं खोलेंगे ना तो हो सकता है कि अब इन लोगों के द्वारा दरवाज़ा तोड़ दिया जाएगा। तो यह सोच करके उन लोगों के द्वारा दरवाज़ा खोल दिया जाता है। और जब दरवाज़ा खोला जाता है तो देखा जाता है कि पाँच छः जालीदार टोपी पहने लोग आ करके पूछ रहे हैं कि तुम्हारे घर की जो बड़ी बेटी है वो कहाँ है। चाहे कोई भी पंद्रह साल बीस साल के जो लड़की है, जो घर की पत्नी है, जो नौजवान है, यदि देखा जाता है तो बोल दिया जाता है कि उसे ले करके फलना जगह पर आओ, और नहीं तो हमारे साथ एकदम आराम से इच्छा से चलो, और यदि नहीं जा रहे हो और यदि आनाकानी उस पर किया जाए तो यहाँ तक कि उनके द्वारा बोल दिया जा रहा है और किया भी जाता है कि सामने सभी के सामने उन्हें गोली मार करके उनकी हत्या कर दी जाती है, और ऐसा नहीं तो उन्हें बगल में ही ले जा करके ऐसा घिनौना काम किया जाता है जिस चीज़ को आप भली भांति समझ रहे हैं, सोच रहे हैं कि मैं कहना क्या चाहता हूँ। और ऐसा ये नहीं कि बांग्लादेश में हो रहा है, चाहे सीरिया में हो रहा है, चाहे अलग पाकिस्तान में हो रहा है, और आप देख रहे हैं कि किस तरह से तालिबानियों का आतंक अफगानिस्तान में हो गया है तो वहाँ हो रहा है, ऐसा नहीं है। ये हो रहा है भारत में और भारत के पश्चिम बंगाल में, और संदेश खाली एक भारत में जगह है, पश्चिम बंगाल में जगह है जहाँ पर ऐसी घटना अक्सर देखने को मिलती है और ऐसा हो रहा है। और जब उन लोगों के द्वारा लड़की को ले जाया जाता है तो हो सकता है कि जो औरत है वो तो सुबह आराम से खून से लिटी पिटी अपना इज्जत लुटवा करके वो किसी तरह से अपने घर आ जाती है, लेकिन जो लड़की रहती है उसे दो चार दिन तक और रखा जाता है, क्योंकि कुछ दरिंदों की प्यास एक दो दिन में नहीं बुझती है। और ऐसा हो रहा है भारत के पश्चिम बंगाल के संदेश खाली जगह पर। तो आप सोचिए, कल्पना कीजिए कि ऐसी यदि मंजर, ऐसा मंजर यदि आपके आंखों के सामने घटेगा, आपके इलाके में घटेगा, तो आपकी रूह कांप जाएगी। लेकिन भारत ऐसा जगह है, आज पश्चिम बंगाल ऐसा जगह बन चुका है कि ऐसी चीज़ देखने के लिए वहाँ के जनता को आदत सी हो चुकी है। और जब उन लोगों के द्वारा शहर के थाने में जाया जाता है, प्रशासन के पास जाया जाता है, तो प्रशासन भी बोलती है कि तुम प्रूफ दिखाओ, प्रूफ लाओ कि वाकई में तुम्हारे बेटी के साथ बलात्कार हुआ है और इस प्रकार से हुआ है, ऐसा वहाँ के प्रशासन के द्वारा बोला जाता है। क्योंकि जो वहाँ के प्रशासन है ना, प्रशासन भी उन्हीं लोगों के इशारे पर चलती है, जिन लोगों का रवैया ऐसा रहता है, जिन लोगों का कारनामा ऐसा रहता है। तो सोचिए कि हमारे देश की स्थिति किस प्रकार से बद से बदतर हो हो जा रही है। और आज मैं यही बोलूँगा कि भले ही देश में किसी प्रकार के आज कोई भी नियम लागू हो, चाहे कैसा भी देश के लिए प्रतिनिधित्व हो रहा हो, जैसे कि नरेंद्र मोदी को आप देख सकते हैं, लेकिन मैं समझता हूँ ना कि प्रधानमंत्री को इन सब चीज़ों से अवगत होना चाहिए और उन्हें इन सब चीज़ों में एक्शन लेना चाहिए। और मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि एकदम बिल्कुल ही प्रधानमंत्री को इस पर ध्यान नहीं है, कुछ लोगों के द्वारा विरोध किया जाता है, लेकिन सिर्फ विरोध से काम नहीं चलने वाला है। और इस प्रकार से भी घटिया काम होते रहा देश में तो देश की स्थिति वाकई में न बद से बदतर हो जाएगी। और ऐसा सिर्फ और सिर्फ होता है तो हिंदू लोगों के साथ होता है, हिंदू महिलाओं के साथ होता है, हिंदू लड़कियों के साथ होता है। तो ठीक है दोस्तों, चलते हैं, आज के लिए इतना ही। और चैनल को थोड़ा सब्सक्राइब करके इधर उधर शेयर कर दिया कीजिए, थोड़ा प्यार दीजिए।